हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Competition Tak यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आप सभी को पता है, आज 28 जून 2021 को दोपहर तीन बजे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस भारत सरकार की वित्त मंत्री श्रीमती Nirmala_sitaraman के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई, जिसमें आठ बड़े राहत पैकेज की घोषणा की गई है। इसमें चार एकदम नए हैं और चार पहले से जो थे उनको कंटिन्यू किया गया है। शॉर्ट सी छोटी सी वीडियो में मैं आपको ब्रीफ में सब कुछ बताऊंगा, लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूं, जो भी स्टूडेंट्स या जो भी हमारा चैनल Competition Tak पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी अपडेट्स हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुंच सके। तो अभी हम शॉर्ट में आपको दिखा रहे हैं Nirmala_sitaraman वित्त मंत्री जो कि भारत सरकार है, उन्होंने आठ राहत उपायों का आज ऐलान किया है। तो सबसे पहला उपाय हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बता दूं कि चार एकदम नए हैं और चार जो पहले से थे उनको कंटिन्यू किया गया है। जो पहला है वो ये है कि आज ये सरकार ने एक पॉइंट एक लाख करोड़ रुपए का फंड क्रेडिट गारंटी योजना के लिए आवंटित किया है। कोरोना से प्रभावित क्षेत्रों को इससे मदद मिलेगी। आठ, इसके अलावा जो आठ महानगर हैं उनको छोड़कर अन्य शहरों में मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट के लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए सरकार खर्च करेगी। इसके तहत सरकार कम ब्याज दर पर भी लोन देगी और स्कीम के तहत सौ करोड़ रुपए का अधिकतम लोन होगा। इसके अलावा जो दूसरा अपडेट है वो पर्यटन उद्योगों की तरफ भी गवर्नमेंट ने ध्यान दिया है। पर्यटन, जैसा कि आप सभी को पता है कि कोविड में सब ठप हो चुका था, इसलिए पर्यटन क्षेत्र के लिए भी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। इसके तहत टूरिस्ट गाइड और अन्य इस प्रकार के लोगों को मदद दी जाएगी। इसका लाभ भारत में लगभग ग्यारह हज़ार टूरिस्ट गाइड्स को मिलेगा। एक लाख रुपए तक की सहायता टूरिस्ट गाइड को दी जाएगी और टूरिस्ट एजेंसी को दस लाख रुपए तक की मदद दी जाएगी। भारत सरकार ने इसका ऐलान किया है। इसके अलावा वित्त मंत्री Nirmala_sitaraman ने एक बड़ी घोषणा और की है। उन्होंने कहा कि भारत आने वाले पा-, पहले पाँच लाख टूरिस्ट को वीजा शुल्क नहीं देना होगा। इस स्कीम का लाभ वो एक बार ही ले सकते हैं और इस पर गवर्नमेंट कुछ कुल सौ करोड़ रुपए खर्च करेगी। वह यह स्कीम इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक जारी रहेगी। तो ये एक और बड़ा अपडेट गवर्नमेंट के द्वारा बड़ी राहत दी गई है। इसके अलावा आत्मनिर्भर भारत योजना ए बी आर वाई से जुड़ी बड़ी घोषणा की गई है। इस योजना का मकसद नए रोजगार का सृजन करना था और यह उन लोगों के लिए जिनकी नौकरी चली गई है उन्हें फिर से रोजगार मिल सके। यह स्कीम तीस जून दो हज़ार इक्कीस तक वैलिड थी, लेकिन अब यह अवधि इसकी इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक बढ़ा दी गई है। इसके, इस योजना के तहत नियोक्ता और कर्मचारी का हिस्से का पीएफ योगदान सरकार करेगी। तो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक इसका बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा एक अन्य बड़ी अपडेट, सरकार ने रबी सीजन दो हज़ार इक्कीस बाईस में चार सौ बत्तीस पॉइंट अड़तालीस लाख टन गेहूं की खरीद की। इसके अलावा न्यूट्रिएंट आधारित सब्सिडी को आप देख सकते हैं बयालीस हज़ार दो सौ पचहत्तर करोड़ रुपए किया गया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत भी पिछले साल गरीब आय के आय वर्ग के लोगों को गेहूं, चावल और चना दिया गया था। इस साल कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए इस स्कीम की अवधि इस साल नवंबर यानी कि तीस नवंबर तक बढ़ाई गई है। इस पर तिरानवे हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का खर्चा भारत सरकार का आएगा। ये एक नया ऐलान किया गया है।
इसके अलावा बच्चों के लिए भी हॉस्पिटल में सुविधाएं बढ़ाने पर सरकार ने जोर दिया है। इसके लिए भी निवेश किया जाएगा। तेईस हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बच्चों के लिए आईसीयू बेड सहित अन्य सुविधाएं बनाई जाएंगी, हॉस्पिटल्स बनाए जाएंगे। यह रकम अगले साल इकतीस मार्च 2022 तक भारत सरकार खर्च करेगी। तो ये एक अन्य ऐलान किया गया है। इसके अलावा किसानों की आय को दोगुना करने पर भी सरकार ध्यान दे रही है। इसके लिए ज़्यादा पोषक तत्व वाली बायो फसल तैयार करने का काम चल रहा है। आईसीएआर ने इसे तैयार कर लिया है। इससे कुपोषण की समस्या दूर करने में मदद मिलेगी। अनाज की इक्कीस किस्में तैयार की गई हैं। इसके अलावा उत्तर पूर्वी राज्य के किसानों के लिए भी वित्त मंत्री ने उपायों का ऐलान किया है। सत्तर पॉइंट पैंतालीस करोड़ रुपए का राहत पैकेज इस क्षेत्र के लिए दिया गया है। उत्तर पूर्वी राज्यों के किसानों को इससे लाभ होगा और अपनी फसल की अच्छी कीमत उनको मिल सकेगी। तो ये बड़े अपडेट आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के। इसके अलावा एक अन्य अपडेट है कि वित्त मंत्री ने एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए भी बड़े कदम की घोषणा की है। तैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की मदद से एनआईईए के जरिए निर्यात बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा। यह प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट के लिए होगा। इसके अलावा वित्त मंत्री ने कहा है कि डिजिटल इंडिया के तहत सभी गांवों को ब्रॉडबैंड के तहत लाया जाएगा। उन्नीस हज़ार इकतालीस करोड़ रुपए इस पर खर्च आएगा। इससे उन गांवों को भी इंटरनेट से जोड़ दिया जाएगा जहां पर कि नेट नहीं है। भारत नेट के पीपीपी मॉडल के तहत सोलह राज्यों में इस योजना को लागू किया जा रहा है। तो ये बड़ी अपडेट्स हैं, जो भी मेन मेन आज के पॉइंट थे मैंने आप लोगों को बता दिए हैं।